फ्रेंड्स, आप सबों का मेरा YouTube channel Tech Mech Training में स्वागत है। फ्रेंड्स, आप अगर मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को पुश करें ताकि आपको मेरा नोटिफिकेशन मिलता रहे। फ्रेंड, आइए हम लोग इस वीडियो में G73 यानी पैटर्न रिपीटिंग साइकिल के बारे में पढ़ते हैं। फ्रेंड, G73 का मतलब होता है पैटर्न रिपीटिंग साइकिल या फिर कॉपी टर्निंग। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर कंपनियां में जो है G73 का यूज किया जाता है। सो फ्रेंड, अगर आप लोग इस प्रोग्राम को जान जाएंगे तो आसानी से कोई भी कास्टिंग किया हुआ जॉब या फिर उसी शेप का जो प्री मशीनिंग किया हुआ जॉब को काट के आप प्रोफाइल जनरेट कर सकते हैं। तो जैसे आप लोग यहाँ पे दो ड्राइंग देख पा रहे हैं, एक ये वाली ड्राइंग है और एक ये वाली ड्राइंग है। ये वाली जो ड्राइंग है फ्रेंड, ये कास्टिंग जॉब है। सपोज that ये वाला जॉब में किसी तरह का कोई मशीनिंग किया हुआ नहीं है, रफ जॉब है। इस जॉब को हम मशीनिंग करने के बाद मुझे इस तरह का प्रोफाइल जनरेट करनी है। तो चलिए मैं ये वाला जॉब को सबसे पहले मैं इस जॉब का डायमेंशन को चेक करूंगा। डायमेंशन को चेक करने के बाद मुझे ये मालूम करना होगा कि इस जॉब में कितना डायमीटर प्लस है और कितना लेंथ प्लस में है, या फिर कितना लेंथ हमको काटना है, कितना डायमीटर को मुझे रिड्यूस करना है। तो ये सारी जो है फंडा हमें इस ड्राइंग में एनालिसिस कर लेनी है। तो इसको पहले हम चेक करेंगे। चेक करने के बाद मैं इसे चेक में क्लेम करूंगा। क्लेम करने के बाद फिर इस तरह का प्रोफाइल का मैं प्रोग्रामिंग करूंगा। प्रोग्रामिंग करने के बाद मैं इसको जनरेट करूंगा। तो फ्रेंड, सबसे इम्पोर्टेंट बात तो ये है, आप देख पा रहे हैं इसमें ये वाली जो पहली वाली जो डाया है ये है डाया 20। आप इसमें देख पा रहे हैं यह डाया 15 है, यानी 5 मिलीमीटर जो है डायमीटर में ज़्यादा है। रेडियली जो है 2.5 मिलीमीटर ज़्यादा है। यानी मेरा जो जॉब का जो ड्राइंग है एक्चुअल ये है 15 और मुझे जो रॉ मटेरियल मिला है उसको हम चेक करने के बाद मुझे मिला वो डाया 20। सो फ्रेंड, अब देखिए यहाँ पे ये वाली जो डाया आप देख पा रहे हैं बड़ी वाली, ये 40 है। यहाँ पे देखिए 45 है, यानी 5 मिलीमीटर जो है डाया में बड़ा है। हो सकता है फ्रेंड ये 46 हो, कोई दिक्कत नहीं। तो मुझे जो है सब सबसे ज़्यादा वाला, यानी अगर ये डाया 5 मिलीमीटर ज़्यादा है, ये वाली डाया जो है 6 मिलीमीटर ज़्यादा है, तो मैं 6 मिलीमीटर ज़्यादा को ही कंसीडर करूँगा। मैं आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ प्रोग्राम में फ्रेंड कि क्यों हम इस चीज़ को कंसीडर कर रहे हैं, ये ज़्यादा है, ये कम है, कितना कम है, इस तरह क्यों देखा जाता है, मैं प्रोग्राम में आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहले मैं देख लेता हूं कि कितना मैक्सिमम जो है डायमीटर में ज़्यादा मटेरियल है और कितना मैक्सिमम जो है लेंथ में जो है ज़्यादा मटेरियल है। ये मैं देखूंगा पहले चेक करके रॉ मटेरियल को वर्नियर से। एक्स में जो है इसमें एक्स में एक्स में 2.5 mm जो है रेडियली ज़्यादा मटेरियल है एक्स में। ठीक है फ्रेंड, हम जब इसको कैलकुलेट किए, अब देखिए यहाँ पे है 20, यहाँ पे है 15, तो 20 माइनस 15 डिवाइडेड बाई 2, क्योंकि हम रेडियस में बात कर रहे हैं फ्रेंड, तो ये हो जाएगा आपका 5 बाई टू यानी 2.5। तो 2.5 mm जो है मटेरियल ज़्यादा है मेरा एक्स में। अब हम देखेंगे जेड में फ्रेंड, ठीक है। तो चलिए मैं देखता हूँ जेड में देखिए यहाँ पे है ट्वेंटी एम एम और यहाँ पे सिक्सटीन एम एम, यानी हम चार मिलीमीटर को हमको चार मिलीमीटर काटना होगा फ्रेंड, तब जाके मुझे सिक्सटीन, तब जाके मुझे सिक्सटीन के जगह में ट्वेंटी मेंटेन होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे कैलकुलेट करता हूँ ट्वेंटी और minus sixteen, twenty minus sixteen, इसका मतलब ये चार एम एम जो है लेंथ में ज़्यादा है। अगर लेंथ की बात करें तो चार मिलीमीटर जो है ज़्यादा मटेरियल है लेंथ में। तो चलिए मुझे जो है इसको प्रोग्राम बनानी है फ्रेंड। तो मैंने देख लिया कि कहाँ पे कितना मटेरियल बचा हुआ है। तो सबसे पहले फ्रेंड हम लोग क्या करेंगे, इस ये वाला रॉ मटेरियल को पहले हम लोग चक में क्लेम करेंगे। क्लेम करने के बाद सबसे पहले हम फेस फेसिंग करेंगे, ठीक है फ्रेंड। फेसिंग करने के बाद देखिए हमने बताया था कि ये वाली जो जॉब है उबर खबर जॉब है, ठीक है फ्रेंड, कास्टिंग किया हुआ जॉब है। तो इसमें हम कैसे ऑफसेट लेंगे, कहाँ का डाया को हम चेक करेंगे, ये काफ़ी मुश्किल है। तो सबसे पहले हमें एक लाइट काट लगाना पड़ेगा, कहीं भी यहाँ इस डाया पे लगाइए या फिर यहाँ पे लगाइए, कहीं भी लगाइए या फिर यहाँ पे लगाइए, कहीं भी हमें जो है लाइट कट मैनुअली हमको टर्निंग करना होगा। तो सपोज that ये वाली डाया पे हम टर्निंग कर रहे हैं, तो ये वाला डाया, डाया को हमको क्लीन कट करना होगा। पहले हम चेक कर लेंगे, चेक करने के बाद कितना मटेरियल प्लास में वो देख लेंगे, उस हिसाब से फिर हमको क्लीन कट करना पड़ेगा। और क्लीन कट ऐसा करेंगे कहीं भी ब्लैक मार्क ना रहे, उसको उसका पेरीफेरी में जो है पूरा पूरी क्लीननेस हो जाए, इस तरह का हमको क्लीन कट लगाना होता है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लीन कट लगा दूंगा। क्लीन कट लगाने के बाद मैं इसको चेक करूंगा माइक्रोमीटर से। माइक्रोमीटर से चेक करने के बाद मुझे जितना डायमेंशन मिलेगा, जितना डाया मिलेगा, उसको मैं जो है ऑफसेट पेज में जियोमेट्री ऑफसेट में जाके एक्स, उसके बाद जो वैल्यू मेरे को यहाँ पे मिला उतना इनपुट कर देंगे या मेजर कर देंगे। इस ऐसा करने से क्या होगा, इसका जो है एक्स ऑफसेट हो जाता है। फिर हमको जो है ये फेस करना है फ्रेंड, जस्ट क्लीन कट करना है। फेस करने के बाद फिर हम क्या करेंगे, जेड में ऑफसेट ले लेंगे। ये वाली जो है प्रोग्राम है, ठीक है, G सेवेंटी थ्री का, यहाँ पे G सेवेंटी थ्री होगा, G सेवेंटी थ्री, इसका मतलब होता है पैटर्न रिपीटिंग साइकिल प्रोग्राम या फिर कॉपी Turning प्रोग्राम। तो चलिए फ्रेंड, कॉपी Turning हम लोग इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि मुझे जो है कॉपी करना है, पाथ करना है, मेरे को एक्स या जेड में मटेरियल प्लास में कुछ रहेगा उसको कॉपी कर देना है, उसका ऊपर से पाथ कर देना, जिससे कि मेरे को मेरा जो एक्चुअल डायमेंशन है वो अचीव हो। So friend, pattern repeating turning इसलिए कहा जाता है क्योंकि मेरे को उस पैटर्न पे चलना है, जैसा जैसा है, जैसा प्रोफाइल है उसी पैटर्न पे चलना है, इसलिए इसे हम लोग पैटर्न रिपीटिंग साइकिल भी कहते हैं। उसका कमांड है G सेवेंटी थ्री। तो फेसिंग करने के लिए सबसे पहले हम प्रोग्राम राइट करेंगे। प्रोग्राम लिखने के बाद सीक्वेंस ब्लॉक नंबर डिफाइन करेंगे। सो फ्रेंड, यहाँ पे N one, N two, N three कुछ भी आप डाल सकते हैं। अब ये जो है ब्रैकेट में फेसिंग साइकिल आप प्रोग्राम में लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे अब मैंने फेसिंग साइकिल लिख दिया है, आप प्रोग्राम में भी लिख सकते हो ताकि आप आइडेंटिफाई करने में आपको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद हम रेफरेंस करेंगे एक्सिस को G twenty eight U zero W zero, ठीक है फ्रेंड। मैंने यहाँ से जो है एक्सिस को रेफरेंस कर दिया है।
अब हम क्या करेंगे, कटिंग कंडीशन को डिफाइन करेंगे। जी नाइन्टी नाइन यानी एम एम पर रेवोल्यूशन में मुझे वर्क करनी है, इसलिए जी नाइन्टी नाइन लिखना पड़ेगा। फिर G twenty one input in M M, मुझे एम एम में काम करना है, इसलिए मैं यहाँ पे जी ट्वेंटी वन लिखा हूँ। उसके बाद जो है जी फोर्टी है, जी फोर्टी का मतलब होता है कॉम्पनसेशन कैंसिल। अब उसके बाद देखिए M thirteen spindle speed one thousand end of block. M thirteen का मतलब होता है फ्रेंड, इसका मतलब ये होता है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कटर रोटेट करेगी और साथ में कूलेंट ऑन हो जाएगा, ठीक है। मैंने एक ही कमांड में दो चीज़ को एक्टिव किया और स्पिंडल स्पीड जो है वन थाउजेंड डाल रखा है यहाँ पे। उसके बाद मैं टूल कॉल करूंगा एम जीरो सिक्स के तहत। तो चलिए मैं टूल कॉल करता हूँ M zero six T zero one zero two. So friend M zero six का मतलब होता है tool call command, T zero one zero two का मतलब होता है टूल नंबर और ऑफसेट नंबर। एक नंबर टूल जो है वो Turning और फेसिंग का टूल है फ्रेंड, इसलिए मैं एक नंबर टूल को कॉल कर रहा हूँ। और देखिए दो नंबर ऑफसेट नंबर है, मैंने दो नंबर पे फेसिंग साइकिल का ऑफसेट ले रखा है। अब हम जी जीरो जीरो एक्स में ट्वेंटी टू पॉइंट जीरो, जेड में two point zero. So friend देखिए अभी आपकी जो रॉ मटेरियल है, ये वाला, ये, ये वाला जो आप देख पा रहे हैं ये रॉ मटेरियल साइज है, ठीक है। इसको मैंने चक पे लगाया है, तो मैं इसके हिसाब से फेसिंग पहले कर लूँगा। तो चलिए मैं करता हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे फ्रेंड, जस्ट क्लीन कट लगाएंगे, ठीक है। मैनुअली हैंडल मोड से हम लोग इसको क्लीन कट लगा देंगे। क्लीन कट लगाने के बाद हमको जेड को टच करना है, जेड एक्सिस को जेड में, इस फेस में जेड को यहाँ पे टूल को टच करा देंगे। टूल को टच कराने के बाद जेड में हम ऑफसेट पेज को खोलेंगे। ऑफसेट पेज को खोलने के बाद जियोमेट्री में जाएंगे, ठीक है। जो मैंने इसका प्रोग्राम अपलोड कर रखा फ्रेंड, आप लोगों को अगर किसी तरह का कोई दिक्कत हो तो मेरा प्रीवियस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं। दो नंबर सीरियल को सिलेक्ट करना, उसमें देखिए आपको एक्स और जेड दोनों मिलेगा। मैं जेड पे जाऊंगा और यहाँ पे लिखूंगा जीरो पॉइंट जीरो और नीचे में एक बॉटम आएगी वो मेजर का, मैं यहाँ पे मेजर को पुश कर दूंगा। जैसे मैं मेजर को पुश कर दूंगा ऑटोमेटिक जो है जेड जीरो यहाँ पे ले लेगा। तो क्लीन कट करने के बाद मुझे ये काम करना है। उसके बाद हमको देखना पड़ेगा फ्रेंड, देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये मेरा 16 मिलीमीटर है, यानी मुझे करना कितना है, 20 एम एम करना है, यानी मेरा जो है लेंथ में 4 मिलीमीटर ज़्यादा मटेरियल है। और एक्स में हम लोग देख चुके हैं कि एक्स में जो है रेडियस का अगर बात करें तो रेडियली जो है 2.5 ज़्यादा मटेरियल है। तो चलिए मैं अभी आ, आपको पोजीशनिंग करा के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम ये देखिए अभी अब 20 देख पा रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक 20 है। तो मैं क्या करूँगा फ्रेंड, 20 से 2 मिलीमीटर ऊपर रखूँगा, इधर से एक, इधर से एक, यानी एक यहाँ से एक मिलीमीटर ऊपर और 2 मिलीमीटर यहाँ से बाहर रहेगा। ये मेरा ओरिजिन पॉइंट है। तो चलिए मैंने यहाँ पे फेसिंग करने के बाद ऑफसेट ले लिया, जस्ट क्लीन कट लगाने के बाद मैंने ऑफसेट ले लिया। ऑफसेट लेने के बाद मैं अभी प्रोग्राम में जा रहा हूँ फेसिंग साइकिल में। तो चलिए मैं सबसे पहले देखिए यहाँ पे जी जीरो जीरो रैपिडली मैं बुला रहा हूँ टूल को एक्स ट्वेंटी टू पॉइंट जीरो पे और जेड टू पॉइंट जीरो पे। तो टूल जो है जेड यहाँ से लेके इधर इधर प्लस होता है फ्रेंड, इस साइड में जेड प्लस होता है और इधर जो है जेड माइनस होता है। जबकि और अगर टूल चलेगी तो जेड माइनस में जाएगा और जब से जो है बाहर अगर टूल चलेगी तो जेड प्लस होगा। तो मैं जेड को यहाँ पे दो मिलीमीटर बाहर रख रहा हूँ और इस यहाँ से लेके एक मिलीमीटर यहाँ, तो यहाँ पे टूल जो है आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड, मैं यहाँ पे टूल को कॉल कर लिया।
इस पोजीशन पे रैपिडली आ गया। अब क्या है कि मुझे फेसिंग करनी है, ठीक है फ्रेंड। क्या करेंगे फ्रेंड, यहाँ पे देखिए जेड माइनस वन, यानी यहाँ पे जीरो है, हम यहाँ से लेके माइनस वन इस जगह पे मैं टूल को बुलाऊंगा माइनस वन पे, यहाँ से सीधा माइनस वन पे चला जाएगा। और माइनस वन पे बुलाने के बाद देखिए मैंने माइनस वन पे बुलाया है, फिर जीरो पॉइंट टू रखा है। अब हम जी जीरो वन एक्स में minus one point zero, one point zero जैसे ही कर देंगे, टूल ऐसे हुए एक मिलीमीटर काटते हुए काटते हुए इस ओरिजिन पॉइंट जीरो जीरो है एक्स में और नीचे एक मिलीमीटर नीचे आएगा, फिर जो है वो अपना पोजीशन पे फिर चला जाएगा। देखिए यहाँ पे फिर लिखे हैं, यही वाली लाइन को मैंने यहाँ पर रिपीट लिखा है इसलिए क्योंकि फिर ये जो है अपना पोजीशन पे यहाँ पे चला जाएगा। फिर क्या करेगा, फिर हम यहाँ पे देखिए डाले हुए Z minus two point zero, फिर G zero one Z two minus two point zero F zero point two. तो चलिए अभी फिर टूल जो है यहाँ से लेके माइनस टू पॉइंट में चला जाएगा। फिर क्या करेगा, माइनस एक्स में आएगा, फिर काटते हुए जो है दो मिलीमीटर यहाँ एक्स माइनस वन में आ जाएगा, फिर अपना पोजीशन पे वापस चला जाएगा। तो ऐसा करने से क्या होगा, फेस हो जाएगा मेरा दो मिलीमीटर, ठीक है फ्रेंड। मैंने दो मिलीमीटर फेस कर लिया है इस कोड के तहत, जीरो एक्स में ट्वेंटी पॉइंट जीरो, जेड में टू पॉइंट जीरो। फिर जो टूल मेरा यहाँ पे चला गया, मेरा यहाँ पे टूल अभी है, फेसिंग कर लिया है, ठीक है फ्रेंड। तो हम लोग चेक कर करके देखें फ्रेंड, जेड में चार मिलीमीटर जो है ज़्यादा मटेरियल बता रहा है और एक्स में टू पॉइंट फाइव, ठीक है, एक्स में टू पॉइंट फाइव ज़्यादा बता रहा है और जेड में फोर पॉइंट जीरो, ठीक है फ्रेंड। ये प्लास में मटेरियल है, हमको इसको काटना है और मुझे जो है ये शेप को जनरेट करना है, ये लास्ट शेप को अचीव करना है। तो चलिए मेरा जो है फेसिंग साइकिल में फेसिंग ऑपरेशन हम कर लिए हैं फ्रेंड, फेस हो गया है। अब हम इस, इस ड्राइंग का प्रोग्राम बनाएंगे पैटर्न रिपीटिंग साइकिल का। सेकंड सीक्वेंस नंबर डिफाइन किया मैंने। दूसरा ऑपरेशन के लिए मैं इस सीक्वेंस को चेंज किया फ्रेंड। पहला ऑपरेशन में फेसिंग हुआ, दूसरा ऑपरेशन में टर्निंग फेसिंग दोनों होगा, जिसको हम लोग कंटूरिंग बोलते हैं। तो चलिए मैं अभी कंटूरिंग प्रोग्राम को स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले मैं टूल को रेफरेंस करूँगा, एक्स और जेड एक्सिस को मैंने प्रीवियस प्रोग्राम में भी बता रखा है। उसके बाद देखिए M thirteen spindle speed one thousand मैंने यहाँ पे डाल दिया, ये आपको चक को आप रोटेट करवा दिया क्लॉकवाइज डायरेक्शन पे। अब हम टूल कॉल करेंगे T zero two zero three, मैंने दो नंबर टूल को कॉल किया है इस ऑपरेशन के लिए, ये वाला जॉब प्रोफाइलिंग के लिए, और तीन नंबर में उसका ऑफसेट ले रखा है। उसके बाद मैं पोजीशनिंग करूँगा, पोजीशनिंग भी मैं इस जगह पे कर रहा हूँ, दो मिलीमीटर बाहर और एक्स में ट्वेंटी में, ठीक है। तो ट्वेंटी यानी ये पंद्रह है, इधर से ढाई, इधर से ढाई, यानी इस जगह पे होगा। यहाँ पे टूल आ गया। अब क्या करेंगे फ्रेंड, साइकिल डिफाइन करेंगे, ठीक है। ट्वेंटी थ्री का दो लाइन यहाँ पे लिखा गया है फ्रेंड, और मैं दोनों लाइन का यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी कर दिया हूँ। देखिए पहला लाइन जो है G seventy three U five point zero W two point five. So friend इस जगह पे हमें थोड़ा चेंज करना होगा, क्यों? क्योंकि जो मेरा मैंने बताया था कि अगर डाया में रेडियली बात करें तो मेरा 2.5 मटेरियल ज़्यादा है और लेंथ की बात करें तो 4 एम एम जो है वो ज़्यादा है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए G seventy three U five point zero W two point five R one point zero. देखिए यहाँ पे मैंने बता रखा है आपको एक्सप्लेनेशन। यू का मतलब होता है मटेरियल हम एक्स में रेडियस में मटेरियल हम कितना छोड़े हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए 2.5 मैंने छोड़ा है। आपका जो रॉ मटेरियल का जो डाया था, देखिए आपको दिखा रहा हूँ, रॉ मटेरियल का जो डाया है ये है 20 और जो मेरा एक्चुअल साइज है वो है 15। तो 20 minus fifteen equal to five M M. तो डायमीटर में कितना हो रहा, फाइव एम एम हो रहा। अगर हम रेडियस में इसको निकालेंगे तो 2.5 हो जाएगा, हाफ हो जाएगा फ्रेंड, ठीक है। इसलिए मैं वहाँ पे 2.5 लिखूंगा यहाँ पे। अगर हम यू, यू का मतलब एक्स एक्सिस, देखिए U specify roughing material on X axis, radius में यहाँ पे 2.5। सो फ्रेंड इस जगह पे चेंज हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा यू 2.5, ठीक है। अब डब्लू में देखिए फ्रेंड, डब्लू का मतलब होता है लेंथ, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है roughing material on Z, Z पे कितना मटेरियल छोड़े हैं, तो ये वाली एक्सिस जो है ये जेड एक्सिस है, ठीक है फ्रेंड। ये वाली जेड एक्सिस है इधर, और ये वाली जो है ये एक्स है, एक्स प्लस इधर होता है, इधर एक्स माइनस, इधर Z plus sorry Z minus, और इस साइड में अगर होगा तो जेड प्लस होगा, ठीक है फ्रेंड। ओरिजिन से बात कर रहा हूँ मैं, इस पोजीशन से बात कर रहा हूँ। अगर मैं इसको, इसको इस पोजीशन पर रख दूँ तो यहाँ से लेके इधर जेड प्लस होगा, इस यहाँ से लेके ये लेफ्ट साइड में जेड माइनस होगा, और यहाँ से लेके ऊपर तरफ एक्स प्लस होगा, और इधर से लेके नीचे तरफ एक्स माइनस होगा। इसको ध्यान में रखना होगा। तो चलिए मैं डब्लू यानी हम लेंथ में कितना मटेरियल छोड़े हैं जेड एक्सिस में, उसको मैं यहाँ पे लिखूंगा। तो मैं फोर एम एम छोड़ा हूँ। सो फ्रेंड यहाँ पे चेंज हो जाएगा डब्लू फोर पॉइंट जीरो, ठीक है, क्लियर हो गया है आपको। आप देखिए R, R one point zero, R का मतलब होता है नंबर ऑफ पासेस, जो डायमीटर में है वो टू पॉइंट फाइव एम एम है और लेंथ में चार एम एम है। तो मैं ढाई टू पॉइंट फाइव एम एम को कितना पास में काटना चाहता हूँ मैं यहाँ पे डिफाइन करूँगा। तो यहाँ पे देखिए वन लिखा हुआ, ठीक है फ्रेंड, इसका मतलब है कि एक ही पास में जो है टू पॉइंट फाइव मटेरियल को काट लेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे एक ही पास में काट रहा हूँ टू पॉइंट फाइव मटेरियल को। अब हम फ्रेंड सेकेंड लाइन पे जाएंगे जी सेवेंटी थ्री पे। तो जी सेवेंटी थ्री का मतलब होता है पैटर्न रिपीटिंग साइकिल या फिर कॉपी टर्निंग। अब देखिए P one hundred, Q two hundred, P first block number, मैंने यहाँ पे फर्स्ट ब्लॉक को डिफाइन किया एन से, एन वन हंड्रेड मुझे लिखना होता है, और जो क्यू में लिख रहे हैं फ्रेंड वो वाला यहाँ पे एन टू हंड्रेड होता है, एंड ब्लॉक नंबर। मैंने कहाँ से कंटूरिंग प्रोग्राम बनाने के लिए कहाँ से शुरू किया है और किस पॉइंट पे मैं अंत करूँगा उसको मैं यहाँ पे डिफाइन करूँगा, ठीक है। इसमें पाथ डिफाइन किया जाता है, पाथ को डिफाइन कर रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड उसके बाद यहाँ पे G seventy P one hundred Q two hundred F zero point one, मैंने यहाँ पे जो है फ्रेंड फिनिशिंग साइकिल को डिफाइन किया है। जी सेवेंटी का मतलब होता है फिनिशिंग साइकिल, ठीक है।
फिनिशिंग साइकिल फिर एन वन हंड्रेड से लेके एन टू हंड्रेड, यहाँ से लेके यहाँ तक फिर से एक बार चलेगा, फीड कम दे दिए। यहाँ पे देखिए फीड जीरो पॉइंट थ्री डाले थे, देख पा रहे हैं, और यहाँ पे मैंने जीरो पॉइंट वन डाल दिया ताकि फीड कम फीड रेट में जो है इसको एक बार बढ़िया से फिनिशिंग कर दे। फ्रेंड मैंने यहाँ पे देखिए यू जीरो पॉइंट टू यानी एक्स में कितना मटेरियल हम छोड़े हैं फिनिशिंग अलाउंस, और जेड में कितना मटेरियल छोड़ा है फिनिशिंग अलाउंस, यानी पॉइंट टू पॉइंट टू मैंने छोड़ा है। इसको जो है एक ही पाथ में जीरो पॉइंट वन फीड से काट लेगा, हंड्रेड के लिए कुछ मटेरियल छोड़ के रखा है और फीड जो है जीरो पॉइंट थ्री डाल रखा है। फ्रेंड अब देखिए यहाँ पे मैं कोऑर्डिनेट बता रहा हूँ आपको, जी जीरो जीरो एक्स में fifteen point zero, G zero zero X में फिफ्टीन पॉइंट जीरो, इसका मतलब मैं यहाँ पे आ रहा हूँ, इस पोजीशन पे आ रहा हूँ। उसके बाद फिर देखिए जी जीरो वन रैपिडली आ गया मैंने फ्रेंड। उसके बाद जी जीरो वन एक्स में फिफ्टीन पॉइंट जीरो, जेड में जीरो पॉइंट जीरो, मैं इस पॉइंट पे ही हूँ अभी भी। मैंने अभी जेड डिफाइन कर दिया जेड जीरो पॉइंट जीरो, क्योंकि मेरा ओरिजिन इस पॉइंट पे है। और फ्रेंड सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि मैंने प्रोग्राम जो है इस पोजीशन पे यहाँ तक, ठीक है, और जो मेरा मशीन चलेगी तो फ्रेंड इधर से आएगा, इधर से ऊपर से काटते हुए काटते हुए जो है मिनिमम डायमीटर को मेंटेन करता है। आप लोग इसको देख सकते हैं प्रोग्राम में, मशीन पे चला के मैक्सिमम डाया से होते हुए मिनिमम डाया की ओर आएगा, मैक्सिमम लेंथ से जो है वो मिनिमम लेंथ की ओर आएगा। ये कॉन्सेप्चुअल है। तो चलिए मैं यहाँ पे कोऑर्डिनेट भी डाल दिया है। इस कोऑर्डिनेट के हिसाब से मैंने पहला पॉइंट इसको माना और लास्ट पॉइंट जो है फ्रेंड देखिए यहाँ पे लास्ट जो एंड ब्लॉक नंबर है जी जीरो वन एक्स में फिफ्टी पॉइंट जीरो, जेड में minus forty five point zero. So friend देखिए यहाँ पे फोर्टी है, फोर्टी फाइव मतलब यहाँ से लेकर पाँच मिलीमीटर यहाँ पे, यानी इस पोजीशन तक आएगा, ठीक है। मैंने यहाँ तक कोऑर्डिनेट डाल रखा है। जहाँ जहाँ इंटरसेक्ट पॉइंट है, ये वाला, ये वाली, यहाँ पे भी स्ट्रेट है, फिर रेडियस है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, इतना कोऑर्डिनेट डालना पड़ेगा, यानी one two three four five six seven eight. आप देखिए फ्रेंड यहाँ पे वन, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन दोनों सेम लाइन है, यहाँ पे जेड का वैल्यू लिखा हुआ नहीं है। फ्रेंड अगर हम लोग Turning साइकिल करते हैं तो एक्स का वैल्यू पहले लिखा जाता है, उसमें जेड का वैल्यू लिखने का जरूरत नहीं है। अगर जेड का वैल्यू लिखेंगे तो मशीन रीड नहीं कर पाएगी, इसलिए मुझे सेकंड लाइन पर जेड का वैल्यू डालना पड़ता है। तो मैं इसी को एक कंसिडर करूँ, one two three four five six seven eight, ठीक है। जैसे कि यहाँ भी देखिए आप लोग one two three four five six seven eight, यहाँ पे एट स्टार एंड हो रहा है, यहाँ पे वन। सो फ्रेंड जो पाथ होगा मेरा वो बैक साइड इधर से एट नंबर होते हुए मेंटेन करते हुए वन नंबर की ओर जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं अब यहाँ पे देखिए रेफरेंस कर रहा हूँ एक्सिस को G twenty eight U zero W zero से एम थर्टी, मैंने यहाँ पे प्रोग्राम एंड कर दिया। फ्रेंड आशा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो क्लियरली समझ में आ गई होगी। अगर किसी को किसी तरह का डाउट है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं ताकि मैं आप लोगों को हेल्प कर सकूँ। फ्रेंड जो कोई भी मेरा चैनल में नया है या फिर मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को मेरा सब्सक्राइब करें ताकि मेरा द्वारा किया गया अपलोडेड वीडियो आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद।